So hello everyone, welcome back to my YouTube channel S K institute of design, जहां मिलते हैं आपको autocad के ट्यूटोरियल्स देखने के लिए। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये डायग्राम autocad 2D में बना करके दिखाऊंगा। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए सो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, ठीक है। सो, सबसे पहले आपको autocad ऐप ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको सर्कल कमांड का यूज़ करना है जिसका शॉर्टकट की होता है सी एंटर, ठीक है। सो, आपको कोई भी एक रैंडम पॉइंट ले लेना है एंड वहाँ से जो सर्कल का रेडियस है वो हमें 65 दे रखा है, ठीक है। सो, यहाँ पे आपको 65 का रेडियस एंटर कर देना है, ठीक है। सो, अब आपको क्या करना है यहाँ पे कि जो ये एक और सर्कल बनेगा जो कि 29 का ऑफसेट है बड़े वाले सर्कल का, ठीक है। सो यहाँ पे आप क्या करेंगे कि 65 माइनस 29 करेंगे, सो वहाँ पे आपको एक सर्कल ड्रॉ करना है। सो 65 माइनस 29 होता है हमारा 36। सो यहाँ पे सी एंटर करेंगे एंड यहाँ से आपको सेंटर पॉइंट ले करके, ठीक है, ये सेंटर पॉइंट है, यहाँ से आपको 36 एंटर करना है, ठीक है। फिर आपको लाइन कमांड का यूज़ करना है एंड एज अ सेंटर जो आपको पॉइंट मिला था वहाँ से 65 राइट हैंड साइड जाना है, ठीक है। फिर से एल एंटर करना है एंड 65 नीचे जाना है, ठीक है, सॉरी एल एंटर एंड यहाँ से 65 नीचे जाना है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, जो डायग्राम में हमें बोला गया कि आपको सेंटर पॉइंट से 18 ऊपर जाना है एंड यहाँ पे 78, 37 एंड 43, यहाँ पे होता है 158। सो 158 की आपको एक लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। सो यहाँ पे हम लाइन कमांड का यूज़ करेंगे एंड सेंटर से आपको 18 ऊपर जाना है, ठीक है, एंड वहाँ से आपको 158 डायमेंशन की एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। फिर वहाँ पे सर्कल कमांड का यूज़ करना है एंड वहाँ पे 26 एंड रेडियस 10 के दो सर्कल है। सो यहाँ पे आप सी एंटर करेंगे एंड सेंटर पॉइंट यहाँ से रखना है आपको एंड 26 रेडियस का एक सर्कल जो है वो आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। फिर से सी एंटर करना है एंड यहाँ से रेडियस 10 का एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। एंड इतना करने के बाद आपको डायग्राम में यहाँ क्या बोला गया है कि ये जो यहाँ पे 8 डायमेंशन दिया हुआ है 26 का ऑफसेट है, यानी एक और सर्कल बनेगा। सो यहाँ पे आप 26 माइनस 8 करेंगे। सो यहाँ पे हम कर लेते हैं, ठीक है। कैल्सी में आपको सबसे पहले कैल्सी ओपन करके रखना है यहाँ पे एंड यहाँ पे हम करते हैं 26 माइनस 8 तो आता है हमारा 18। सो यहाँ पे आपको क्या करना है, सर्कल कमांड का यूज़ करना है, सी एंटर सेंटर पॉइंट रख के आपको रेडियस 18 का एक सर्कल ड्रॉ कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको जो स्ट्रिप्स दिखाई दे रही है, 8 स्ट्रिप्स है टोटल, उनका जो लेंथ है यहाँ पे 3 दे रखा है। सो यहाँ पे आप क्या करेंगे, लाइन कमांड का यूज़ करना है एंड थ्री का हाफ होता है 1.5, सो यहाँ पे 1.5 एंटर करना है एंड यहाँ से नीचे जाना है थ्री, ठीक है। एंड ये जो हमने 18 का सर्कल बनाया था उसको डिलीट कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको लाइन कमांड का यूज़ करना है, एल एंटर, एंड इस ऑब्जेक्ट को एक्सटेंड करना है थ्री, ठीक है। सो यहाँ पे आपको ये टोटल इतना बनाने के बाद इस लाइन को सेलेक्ट करके डिलीट करना है। इस पॉइंट को यहाँ से इंटरसेक्शन पॉइंट पे आपको मीटअप कर देना है, ठीक है, सेलेक्ट करके। सो मैंने इसे सेलेक्ट कर दिया, इस पॉइंट को सेलेक्ट करके इंटरसेक्शन पॉइंट पे इसको मीटअप कर दिया। अब ये जो लाइन है उसे आपको क्या करना है मैं बताता हूँ, इंटरसेक्शन पॉइंट पे ले जाना है, ठीक है। अब फिर क्या करना है, ये जो सर्कल है, मतलब ये जो अभी हमने लाइन बनाया था इसको सेलेक्ट कर लेना है, सिर्फ इन तीनों लाइन को ही सेलेक्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे पोलर एरे का यूज़ करना है। सो पोलर एरे का शॉर्टकट की होता है एरे पोलार, ठीक है। सो इतना करने के बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ पे आपका जो सेंटर पॉइंट था वो आपको सेंटर पॉइंट दे देना है। फिर एक न्यू टैब खुलेगा, वहाँ पे आइटम्स में सिक्स लिखा होगा, उसको आपको कैंसिल करके एट करना है, फिर यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। सो यहाँ पे हमारे एट स्ट्रिप्स रेडी हो चुके हैं। सेम आपको यहाँ पे भी करना है। सो यहाँ पे आपको डायग्राम में रेडियस सिक्स के सिक्स सर्कल्स है, ठीक है। सो यहाँ पे आपको सी एंटर करना है एंड यहाँ से इंटरसेक्शन पॉइंट से आपको रेडियस सिक्स के सर्कल ड्रॉ करना है एंड यहाँ पे एरे पोलर का यूज़ करना है, एरे पोलार, ठीक है। सो आपको एंटर करना है, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करना है, ठीक है। So select object, select object enter, ठीक है। फिर आपको सेंटर पॉइंट देना है एंड यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे हमारा सर्कल यहाँ पे ड्रॉ हो चुका है, ठीक है। फिर आपको स्केप कर देना है। यहाँ पे फिर आपको क्या बोला गया है कि यहाँ पे आपको दो हैंडल्स यहाँ पे आपको ड्रॉ करने हैं। सो हैंडल्स के डायमेंशन है seventy eight, thirty seven and forty three. So यहाँ पे आप क्या करेंगे कि लाइन कमांड का यूज़ करना है, एल एंटर, एंड यहाँ से आपको जाना है सेवेंटी एट, ठीक है। फिर आपको ऊपर स्क्रॉल कर देना है, फिर से आपको एल एंटर करना है एंड यहाँ से आपको जाना है थर्टी सेवन, ठीक है। फिर आपको ऊपर स्क्रॉल कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको डायग्राम में क्या बोला गया है, ये वाली जो पॉइंट थी वहाँ से आपको एटीन डायमेंशन नीचे आना है, ठीक है, और एक लाइन ड्रॉ करना है। सो यहाँ पे हम लाइन कमांड का यूज़ करेंगे एंड यहाँ से आपको एटीन नीचे जाना है, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको एक लाइन ड्रॉ करना है। सो लाइन कमांड यूज़ कर लेते हैं एल एंटर, ठीक है। एंड यहाँ से हमें यस इतना ही चाहिए, ठीक है। एंड इसे भी हम एक्सटेंड कर देते हैं कहाँ तक, इस लाइन को आपको इस वाली थर्टी सेवन वाली जो लाइन थी वहाँ पे आपको टच कर देना है, ठीक है। सो ये इंटरसेक्शन पॉइंट हो गया एंड इस लाइन को भी मैं नीचे यहाँ पे एक्सटेंड कर देता हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको ये जो आपने एटीन की लाइन बनाई थी उसे डिलीट कर देना है, ठीक है। ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट था उसे आपको क्या करना है, इस लाइन को सेलेक्ट करना है एंड इंटरसेक्शन पॉइंट पे आपको लेके चले जाना है, ठीक है। अभी यहाँ पे आपको डायग्राम में क्या बोला गया है देख लेते हैं हम। ये जो थर्टी सेवन का जो कॉर्नर अभी हमें मिला है एंड यहाँ पे जो सेवेंटी एट का कॉर्नर है उसको यहाँ पे मीटअप करना है, ठीक है। सो यहाँ पे आप क्या करेंगे, पहले तो जो 78 की लाइन है, ठीक है, उसको मीटअप करना है। सो यहाँ पे लाइन कमांड का यूज़ करेंगे एल एंटर एंड यहाँ से इन दोनों पॉइंट्स को आपको मीटअप कर देना है, ठीक है। इतना करने के बाद इस लाइन को आपको सेलेक्ट करके डिलीट करना है, ठीक है, इसे भी सेलेक्ट करके डिलीट करना है, सेलेक्ट करके डिलीट करना है। सो यहाँ पे आपको क्या बोला है, ये जो डाय, ये जो अभी हमने लाइन बनाई वो 20 ऑफसेट है। सो यहाँ पे आप क्या करेंगे, ऑफसेट का शॉर्टकट की होता है ओ एंटर, ठीक है, 20 का ऑफसेट है, सो एंटर करेंगे 20 एंड यहाँ पे आपका 20 का ऑफसेट का एक और लाइन यहाँ पे ड्रॉ हो चुका है। सो इस लाइन को आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है एंड ऊपर एक्सटेंड कर देना है, ठीक है। सो यहाँ पे हम एक सेकेंड ऊपर एक्सटेंड कर दिया हमने एंड इसे भी थोड़ा नीचे एक्सटेंड कर देंगे। एंड यहाँ पे आपको ये जो डायग्राम है 20 का गैप है, सो यहाँ पे इस लाइन को आपको सेलेक्ट करना है, डिलीट करना है, फिर से आपको लाइन कमांड का यूज़ करना है एल एंटर एंड यहाँ से आपको ट्वेंटी ऊपर जाना है, ठीक है। सो ये आपको एक लाइन हो गई ट्वेंटी की, ठीक है। सो यहाँ पे आपको मैंने क्या बताया था, इसका ऑफसेट करना है, सो ओ एंटर करता हूँ एंड यहाँ से ट्वेंटी एंटर करना है, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट एंड इसका ऑफसेट, ठीक है। इस लाइन को आपको यहाँ पे ऊपर एक्सटेंड कर देना है, ठीक है। सो यस, मैंने इसे एक्सटेंड कर दिया एंड यहाँ पे अब आपको क्या करना है, फिलेट यूज़ करना है। सो यहाँ पे जो है सबसे पहले रेडियस ट्वेंटी का फिलेट यूज़ हुआ है। सो यहाँ पे फिलेट का शॉर्टकट की होता है एफ एंटर। यहाँ पे आप रेडियस सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ से रेडियस ट्वेंटी आपको एंटर करना है एंड इन दोनों ऑब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट करना है। सो यहाँ पे रेडियस ट्वेंटी का फिलेट यूज़ हो जाएगा। फिर है यहाँ पे ऊपर रेडियस फाइव का फिलेट यूज़ हुआ है। सो यहाँ पे आप फिर से एफ एंटर करना है, रेडियस को सेलेक्ट करना है एंड रेडियस फाइव एंटर करना है, ठीक है। मुझे इस लाइन एंड इस सर्कल के बीच में फाइव का फिलेट यूज़ करना है। फिर यहाँ पे रेडियस टेन का फिलेट यूज़ हुआ है। सो यहाँ पे फिर से एफ एंटर करना है एंड रेडियस आपको सेलेक्ट करना है एंड टेन एंटर करना है, ठीक है। आपको इस लाइन और इस लाइन के बीच में रेडियस टेन का फिलेट यूज़ करना है। फिर से यहाँ पे ऊपर जाने के बाद यहाँ पे रेडियस ट्वेल्व का फिलेट यूज़ हुआ है। सो यहाँ पे फिर से आपको एफ एंटर करना है एंड रेडियस सेलेक्ट करना है एंड रेडियस ट्वेल्व आपको एंटर करना है, ठीक है। आपको इसके बीच में और इसके बीच में रेडियस ट्वेल्व का फिलेट यूज़ करना है। फिर यहाँ पे रेडियस टेन का फिलेट यूज़ हुआ है। सो यहाँ पे फिर से आपको एफ एंटर करना है, रेडियस सेलेक्ट करना है एंड रेडियस टेन आपको एंटर करना है। सो सर्कल के बीच में और इस लाइन के बीच में रेडियस टेन का फिलेट यूज़ हो चुका है। फिर से आपको यहाँ पे रेडियस फोर्टीन का फिलेट यूज़ करना है। सो यहाँ पे फिर से आपको एफ एंटर एंड यहाँ पे रेडियस एंड यहाँ पे फोर्टीन आपको सेलेक्ट करना होगा। सो यहाँ पे हमने ये सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डायग्राम में क्या बोला गया है कि जो 180 का आप ये जो सर्कल देख रहे हैं वो सर्कल है, ठीक है, रेडियस 180 का। सो यहाँ पे डायरेक्टली हमको सर्कल नहीं बनाना है। सो यहाँ पे आपको क्या करना है कि उसका एक सेकेंड, यहाँ पे आपको टी टी आर कमांड का यूज़ करना है। So T T R command का आप यूज़ कैसे करेंगे मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको ये जो, अ, कमा क्विक एक्सेस टूल बार है वहाँ पे आपको सर्कल दिखेगा, सर्कल के नीचे एक एरो है, वहाँ पे जाके आपको tangent, tangent and radius select कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे देना है, दूसरा पॉइंट यहाँ पे देना है एंड रेडियस 180 आपको एंटर करना है। सो यहाँ पे आपका टी टी आर यूज़ हो जाएगा 180 का। फिर से आपको ट्रिम कमांड का यूज़ करना है, T R double enter and इस पार्ट को जो है आपको ट्रिम कर देना है। फिर डायग्राम में आपको क्या बोला गया है, इसका आपको ऑफसेट करना है कितना, 20। सो यहाँ पे मैं 20 का ऑफसेट कर लेता हूँ इसका। So offset command O enter and यहाँ से रेडियस 20 ऑफसेट। सो इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके आपको इसका ऑफसेट यूज़ करना है एंड यहाँ पे रेडियस 14 एंड रेडियस 12 का फिलेट बोला यूज़ करने को। सो यहाँ पे फिलेट के लिए एफ एंटर करना है, रेडियस सेलेक्ट करना है एंड यहाँ पे रेडियस 14 सेलेक्ट करना है। सो मुझे इसके एंड इसके बीच में फिर से एफ एंटर करना है एंड यहाँ पर रेडियस पे क्लिक करना है एंड 12 आपको एंटर करना है। सो इस लाइन के बीच में और इस सर्कल के बीच में चाहिए। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस सर्कल को डिलीट करना है, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको ट्रिम कमांड का यूज़ करना है, T R double enter and ये जो बीच के इसके पार्ट्स है उसको ट्रिम कर देना है, ठीक है। सो यस, हमारे जो पार्ट्स थे वो ट्रिम हो चुके हैं। So here is the diagram. Finally हमारा जो डायग्राम था वो टोटली कंप्लीट हो चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। So thank you friends for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया सो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।